अगर आप भी अपने पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं, बेली फैट को कम करना चाहते हैं, अपनी लटकती हुई तोंद से परेशान हैं, जब भी कोई कपड़े आपके मन चाहे कपड़े पहनना चाहते हैं तो पूरे शरीर में तो फिट बहुत अच्छा आता है, लेकिन वो तोंद अटक जाती है आपके शर्ट में या साड़ी में या सलवार सूट में या आपकी टी शर्ट में, वो बहुत ऑकवर्ड लगता है। तो आज की वीडियो में जो अभ्यास बता रही हूँ निरंतर उसको आप करिए। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है, पहली बात। दूसरी बात, अगर आप चैनल में नए आए हैं तो आपका स्वागत है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके इस परिवार का अटूट हिस्सा ज़रूर बन जाइएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो दिल से थैंक यू। एक बात और, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लीजिएगा सो दैट अगली वीडियो कभी भी मेरे चैनल पे आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो अब हम अपनी योगा मैट पर आराम से पीठ के बल लेट जाएंगे इस तरीके से, ऐसे। और सबसे पहला अभ्यास एकदम बिगनर फ्रेंडली लेवल वन का। दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखें, दोनों पैर की एड़ी और अंगूठों को जोड़ लें, हथेलियों को फ्लोर की तरफ टर्न कर दीजिएगा जिससे हथेलियों का भी थोड़ा आपको सपोर्ट मिले। छत की तरफ घुमा के मत रखिएगा, बॉडी के करीब रखिएगा। और फिर उसके बाद सांस लेते हुए दाहिना पैर उठाएं और सांस छोड़ते हुए ऐसे ड्रॉप कर दें। सांस लेते हुए बायां पैर उठाएं और सांस छोड़ते हुए ऐसे ड्रॉप कर दें। पैर को हमें मात्र 60 डिग्री इस तरीके से उठाना है और सांस को छोड़ देना है। सांस लेना है, ऐसे उठाना है और सांस को ऐसे छोड़ देना है। Inhale right up, exhale right down, inhale left up, exhale left down. Inhale करते हुए सांस लें, राइट उठाएं और सांस छोड़ें। आपको ध्यान अपने लोअर एब्डोमेन पर, अपनी नाभि पर रखना है। सांस लें और सांस को छोड़ें। आज के सारे अभ्यास जितने भी हम करेंगे इनको अलग-अलग हम लेवल्स में डिवाइड करके करेंगे। तो अभी हमने लेवल वन किया। अब लेवल टू में जाने से पहले मैं आपको बता दूं, हर एक अभ्यास को अपने हिसाब से पाँच बार, दस बार, पंद्रह बार या बीस बार, जितनी बार भी आपको रिपीट करना है उतनी बार रिपीट करें। तीन सेट कर लें। अगर तीन नहीं कर पा रहे हैं तो शुरुआत एक सेट से, सेट से ही करें, इट इज़ इनफ। तो डिपेंड करता है कि आप किस इंटेंसिटी पर करना चाहते हैं। तीन बार करना चाहते हैं तीन बार करें, और अगर पाँच, दस, पंद्रह, बीस जितने रिपीटेशन करने हैं आपको उस हिसाब से करें। अब हम करेंगे लेवल टू।
तो अपनी योगा मैट पर लेट गए। अभी हमने सिंगल लेग रेसेस किया था, अब हम सिंगल लेग रेसेस के बाद ऑल्टरनेट सिंगल लेग रेसेस करेंगे। सांस लिया, राइट उठाया, होल्ड करके रखा, पूरा 90 डिग्री ऐसे नहीं उठाएंगे, 60 डिग्री थोड़ा सा नीचे, और फिर उसके बाद लेफ्ट को उठाया, बल पड़ा पेट पर और सांस छोड़ दिया, राइट डाउन और left down. 2, inhale right up, left up, exhale right down, left down, inhale right up, left up, exhale right down, left down. दो बार और सांस लिया, राइट उठाया, लेफ्ट उठाया, सांस छोड़ा, राइट नीचे और लेफ्ट नीचे। एक बार और सांस लिया, उठाया और सांस छोड़ते हुए ऐसे ड्रॉप किया। दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरे द्वारा संचालित की जाने वाली ऑनलाइन yoga क्लासेस में। इन ऑनलाइन yoga क्लासेस को सोमवार से शुक्रवार यानी मंडे टू फ्राइडे कंडक्ट किया जाता है। एक घंटे की क्लासेस होती हैं। हर दिन अलग-अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, ध्यान, रिलैक्सेशन करते हैं आप, जिससे कि मेरे स्टूडेंट्स को ओवरऑल स्वास्थ्य में लाभ मिला है। आपको बताऊं, मेरे कुछ स्टूडेंट्स को बहुत सीवियर हेल्थ कंडीशन थी, जैसे diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure, लड़कियों को पीरियड्स की समस्या, पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या, कंसीव नहीं कर पाते थे, मानसिक तनाव था। इन सारी हेल्थ कंडीशन में मेरे स्टूडेंट्स को उभरने में बहुत मदद मिली है और अब वो निरंतर योग का अभ्यास करते हैं। <clears throat> तो अगर आप ये क्लासेस ज्वाइन करेंगे तो आपको बहुत से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक और साथ ही आध्यात्मिक। अगर आप सोच रहे हैं कि ये क्लासेस कौन ज्वाइन कर सकते हैं, कोई भी व्यक्ति ज्वाइन कर सकता है। अगर आपने पहले कभी भी योग का अभ्यास नहीं किया वो भी, और अगर ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं वो भी। सबसे अच्छी बात है कि आपको कहीं जाना नहीं है, अपनी ही घर में योगा मैट बिछानी है, इंटरनेट के द्वारा आप मुझसे जुड़ जाएंगे और अपने घर के कंफर्ट जोन में ही रह के ये अभ्यास कर सकते हैं। लेकिन किसी कारण से आप अगर जूम पे ये क्लासेस नहीं ज्वाइन कर पाएंगे तो आप मेरे द्वारा कुछ कोर्स रिकॉर्ड किए गए हैं, उन कोर्सेज को परचेज़ करने के बाद आ, एक घंटे की क्लासेस होंगी, जिनको, जिन वीडियोस को आप, आपको मिलेंगी वो वीडियोस को प्ले करके एक घंटे के दौरान आप आसन, प्राणायाम, ध्यान करेंगे without any interruption at the comfort of your home. अगर आप सोच रहे होंगे कि ये जूम क्लासेस के बारे में या कोर्सेज़ के बारे में और जानकारी कहाँ से मिलेगी, तो मैंने यहाँ पर अपनी वेबसाइट शेयर की है जो कि है W W W dot yoga with Shaheeda dot com, या कि फिर यहाँ पर मैंने ये व्हाट्सएप नंबर शेयर किया है। इस व्हाट्सएप नंबर पर अगर आप एक व्हाट्सएप कर देंगे तो आपको सारी की सारी जानकारी मेरे टीम के द्वारा तत्काल भेज दी जाएगी। अभी तो ये वीडियो देखिए आप शुरू से अंत तक, फिर बाद में जाके चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। तो आपने देखा कि लेवल टू की जो हमने प्रैक्टिस की उसमें बहुत अच्छा हमने कोर को इंगेज करके रखा था, यानी पेट की मांसपेशियों को टाइट करके रखा था, ध्यान को नाभि पर रखा था और कैसे सांस लिया, एक पैर को रोका और फिर दूसरे पैर को उठाया और फिर उसके बाद सांस छोड़कर दोनों पैरों को ड्रॉप कर दिया। अब लेवल थ्री की तरफ बढ़ेंगे। अब जो लोग इसके आगे के अभ्यास ना कर पाएँ वो सिंगल सिंगल लेग से ही अभ्यास करें कुछ दिन तक। अब दोनों पैरों को साथ में जोड़कर उत्तान पादासन या लेग रेसेस, अपने दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखा और फिर उसके बाद दोनों पैर की एड़ियों को ऐसे जोड़ लिया और फिर उसके बाद धीरे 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 इस तरीके से 60 डिग्री उठाया और सांस छोड़ते हुए ऐसे ड्रॉप कर दिया। ऐसे सांस लेते हुए उठाया और सांस छोड़ते हुए ऐसे ड्रॉप कर दिया। सांस लेते हुए ऐसे उठाया और सांस छोड़ते हुए ड्रॉप कर दिया। दो बार और, inhale, exhale, inhale and exhale. यहाँ पर मैं आपको एक बोनस टिप्स दूंगी कि अगर आपको ना बहुत बार लोग अपने दोनों पैरों को नहीं उठा पाते हैं तो आप अपने दोनों हाथ की एल्बो को ऐसे मोड़ें, अपनी उंगलियों को कमर के नीचे हल्का हल्का ऐसे ऐसे इस तरीके से टक कर लें। ध्यान रखिएगा कि बहुत बार लोग ऐसे हाथ को अंदर बॉडी के रख लेते हैं तो फिर उनको लोड पड़ता है लोअर बैक में बहुत। ये मत कीजिएगा, हल्का सा उंगलियों को बस टक कीजिएगा, पैर को सीधा रखिएगा ऐसे। <clears throat> और फिर उसके बाद सांस लीजिए, तो ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा। ध्यान को हर वक्त आपको आपकी लोअर एब्डोमेन पर यहाँ पर रखना है, नाभि के आसपास ध्यान को रखना है, ऐसा ऐसा। फिर उसके बाद जब ये तीन लेवल हो जाए तो दोनों हाथों को निकाल दें और थोड़ा रेस्ट करें। तो इन तीनों लेवल का अभ्यास करने के बाद आप एक गज़ब का एक्टिवेशन अपने पेट पर महसूस करेंगे। अब हम धीरे-धीरे इनकी इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं, तो अगर आप आगे के अभ्यास के लिए कंफर्टेबल नहीं हैं तो पीछे के अभ्यास ही तीन-तीन बार कर लें। अगर आगे के अभ्यास के लिए कंफर्टेबल हैं तो आगे आप बढ़ते जाएं, 10-10 या 20-20 के रिपीटेशन करते हुए। मैं हर एक प्रैक्टिस का आपको 5-5 रिपीटेशन दिखलाऊंगी। तो फिर से अपनी योगा मैट पर लेट जाएंगे। अब अपनी डंबल ले लेंगे। अगर आपके पास डंबल नहीं है तो आप एक वाटर बॉटल ले लीजिएगा, पानी भर लीजिएगा, और या कि फिर ईंट भी ले सकते हैं आप, ठीक है। तो ये अभी मेरे पास तीन किलो की डंबल है। अगर आपसे तीन किलो ना उठे तो आप एक किलो या दो किलो से शुरुआत कर सकते हैं। तो अभी हमने एग्जैक्टली जो अभ्यास किया उसको हम डंबल के साथ करेंगे। आराम से ऐसे लेट जाएंगे, दोनों पैरों के बीच में इस तरीके से ऐसे ऐसे फंसाना है, ऐसे, हम्म, ऐसे फंसाना, ऐसे पकड़ के। अगर नंगे पैर ना हो पाए तो जूते पहन लीजिएगा और आराम से ऐसे लेट गए हैं और दोनों हाथों को कमर के नीचे टक कर लिया ताकि थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाए। और फिर उसके बाद सांस लिया और सांस को छोड़ दिया।
सांस लिया, टू, और सांस को छोड़ दिया, थ्री, सांस लिया और सांस को छोड़ दिया, फोर, सांस लिया और सांस को छोड़ दिया, ऐसा। फिर उसके बाद डंबल्स को हटाएं और आराम से थोड़ा रेस्ट करें। तो इस डंबल के साथ अभ्यास करना आप जितना कंफर्टेबल हो उतना करें। अभी डंबल का वेट से तो काम कर लिया, अब अपने बॉडी वेट से अपने पेट की मांसपेशियों को मजबूत करेंगे। तो हम अपने पैर को अभी क्या कर रहे थे, 60 डिग्री एक साथ उठा दे रहे थे, तो वो ना करके अब हम पहले थोड़ा सा उठाएंगे 15 डिग्री, फिर 30 डिग्री और फिर 60 डिग्री होल्ड करेंगे। फिर जब ड्रॉप करना है तो 60 डिग्री, 30 डिग्री, 15 डिग्री, इस तरीके से। थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाएगा लेकिन मज़ा बहुत आएगा। अब बॉडी वेट के साथ ऐसा अपने दोनों हाथों को कमर के नीचे हल्का सा ऐसे टक कर लिया, पैरों को सीधा कर लिया और फिर उसके बाद 15 डिग्री, 30 डिग्री, 60 डिग्री सांस लिया, सांस छोड़े, 60 degree, 30 degree, 15 degree and down, 2, 15, 30, 60, inhale, exhale, 60, 30, 15, down, 3, inhale, exhale. धीरे धीरे कंट्रोल के साथ, जितना कंट्रोल के साथ आप अभ्यास करेंगे आप उतना चैलेंज महसूस करेंगे। और ये सारा का सारा बल जो है ये आपके पेट से आ रहा है, ऐसा इस तरीके से धीरे धीरे हर एक लेवल पर रुक रहे हैं और फिर पैरों को रोकने की कोशिश कर रहे हैं इस तरीके से। फिर रिलीज़ कर दें, फिर रेस्ट करें। अब ये सारा हमने डंबल के वेट से विदाउट वेट अभ्यास कर लिया। अब जब नेक्स्ट लेवल पर और आगे बढ़ रहे हैं जिसमें लेग रेसेस के साथ हम अपने हिप्स को अप करेंगे, इस अभ्यास में आप और महसूस करेंगे कि पेट के आसपास इस फायर को, हम्म, तो इसको भी हम कोशिश करेंगे 5 या 10 बार रिपीट करें, डिपेंड करता है आप कितना आराम से कर सकते हैं। तो फिर से अपने योगा मैट पर ऐसे पीठ के बल लेट जाएंगे, दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखा and 1 2 3 4 and 5। फिर उसके बाद आप खुद पेट पर बहुत गहरा इसका इफेक्ट देखेंगे। आराम से अपनी योगा मैट पर लेट जाएं शवासन में।
लेकिन एक चीज़ यहाँ पर बहुत विशेष ध्यान रखने वाली है कि इन अभ्यासों के साथ साथ आपको कुछ चीज़ें और ध्यान में रखना होगा ताकि आपका बेली फैट रिड्यूस हो, क्योंकि स्पॉट रिडक्शन नहीं हो सकता, लेकिन हम अपने उन अंगों पर काम कर सकते हैं जहाँ पर हम कुछ चेंज लाना चाहते हैं। <clears throat> तो पहली सबसे बड़ी चीज़ कि आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी है इन इन अभ्यासों के साथ साथ। अगर आप आधे घंटे सूर्य नमस्कार का अभ्यास कर दे, करना शुरू कर दें, या आधे घंटे थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे जॉगिंग करना शुरू कर दें, या कि फिर आप आधे घंटे डांस कर लिया करें, या कोई ऐसी फिज़िकल एक्टिविटी कर लिया करें, या कोई स्पोर्ट्स खेल लिया करें। दूसरी, आपको अपने खान पान का विशेष ध्यान रखना है। अपने खाने को हमेशा बहुत मॉडरेशन में रखें, यानी कि जितनी भूख है उसे थोड़ा सा कम खाएं, और जैसे जैसे कैलोरी डेफिसिट आप मेंटेन करेंगे, यानी कि आ, बहुत ओवर ईटिंग नहीं करेंगे, तो आप ऑटोमेटिकली आप अपना बॉडी का फैट रिड्यूस करना, यानी बेली का फैट रिड्यूस होते हुए देखेंगे। तीसरा, बहुत से लोग नींद से बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, तो अगर आप प्रॉपर सात से आठ घंटे की नींद नहीं लेते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। चौथा, स्ट्रेस थोड़ा कम लिया कीजिए। स्ट्रेस कैसे कम होगा? निरंतर योग का अभ्यास करेंगे, फिजिकल एक्टिविटीज़ करेंगे। और पांचवी सबसे बड़ी बात, बहुत देर तक एक ही जगह पर बैठकर काम काम मत किया कीजिए, या कि फिर बहुत सिडेंट्री लाइफस्टाइल ना हो, यानी एक ही जगह पर बैठकर आप पूरा दिन बिता देते हैं तो वो भी नहीं होना चाहिए। इन चीज़ों के साथ साथ आपको इन प्रैक्टिसेस को ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए, फिर आप देखिएगा कैसे आपको रिजल्ट्स मिलते हैं। आपको एक बात बताऊं, अगर ये अभ्यास आपने मात्र एक हफ्ते किया ना, तो आपको मात्र एक हफ्ते में गज़ब के रिजल्ट्स देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन शर्त यह है कि यह अभ्यास आप रेगुलर करें। तो देखा आपने कितनी आसानी से स्टेप बाय स्टेप मैंने अलग-अलग लेवल्स में, अलग-अलग इंटेंसिटी में आपको ये सारे अभ्यास सिखाएं step by step. I am sure कि अब ये अभ्यास आप हर दिन करेंगे, निरंतर करेंगे, ताकि आपको लाभ मिले। लेकिन आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, इस वीडियो को अपने दोस्तों को नहीं शेयर किया है, तो अभी कर दें। आपके अगर कोई सुझाव है, कोई कमेंट्स हैं, अगर आप पूछना चाहते हैं कुछ भी, तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आप चाहते हैं कि आपके सजेस्ट किए हुए किसी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं, तो आप डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट कीजिएगा। आपके कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। हर दिन योग का अभ्यास करते रहिए, खुद का ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होती है। नमस्ते।